Hello and welcome to Future Clicks दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nikon Z6 2nd Camera के बारे में दोस्तों ये एक Mirrorless Camera है आज इस Mirrorless Camera का हम एक Quick Review करने वाले हैं तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि photography से related बहुत सारे वीडियोज हम इस चैनल पर अबलब्द करवाने वाले हैं जो आपको आने वाले time के अंदर काफी help करेंगे Nikon Z6 second camera इंडिया के अंदर काफी time पहले launch हो चुका है लेकिन आज भी बहुत सारे photographer's के पास यह camera अभी नहीं है क्योंकि वो आज भी DSLR से suit कर रहे है तो यह video उन सभी photographer's के लिए है वो इस video को जरूर दखें और इस camera के बारे में जानकारी ले ताकि वो DSLR से mirrorless की तरफ shift हो सके क्योंकि बहुत सारे features इसमें दिये गए हैं जो कि उनके काफी काम आने वाले हैं चाहिए वो wedding photographer हो या फिर fashionable photographers हो दोनों के लिए ही ये camera बहुत शांदार है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक suspense में रखूँगा और ये बात वीडियो के last में बताऊँगा कि ये जो camera है वो किन लोगों को नहीं लेना चाहिए और साती सात ये भी बताऊँगा कि इसकी price क्या है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इसके body looks की मेरे पास Nikon का Z6 second camera है ये दिखने में बहुत शांदार और lightweight है इस camera का जो वजन है वो केवल 615 gram है तो आप इसको एक हाथ से भी सांदार तरीके से handle कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको camera के बारे में या camera की body का structure हो दिखा देता हूँ तो ये इसका back side है इधर से back side से आप देख सकते हो ये इसका left side है left side में आपको इसे दिखता है इसके साथ ये आपका top है यहाँ पर आप top में देख सकते हो इसके अलावा right side में इसके अलावा फिर नीचे की तरफ आप देख सकते हो अब हम बात करेंगे इस camera के button positioning के बारे में तो मैं आपको थोड़ा-थोड़ा हर cheese के बारे में या हर keys के बारे buttons के बारे में आप बता देता हूँ सबसे पहले हम top से start करते हैं तो यह camera का on-off का button है इससे आप camera on-off कर सकते हो यह on हो गया और इधर आप आपस करोगे तो यह off हो जाएगा इसके अलावा यह बीच में एक button दिया हुआ यह shutter button है इससे आप photo click करते है यहाँ पे recording का भी button आपको दिया गया है जिससे के आप recording on-off कर सकते हो ISO का button है यहाँ से आप exposure set कर सकते हो इसके अलावा यहाँ पे एक screen दी हुई है जो के आपको shooting के दोरान काफी मदद करती है यहाँ पे आपका audio input है यहाँ आपका mic लगावा है जो inbuilt camera के अंदर आता है वो mic है साथ इसाथ यहाँ पे dial button है जिससे आप shutter aperture यह rotate करके आप set कर सकते हो यहाँ पे आप देखे side में देखेंगे तो view finder को adjust करने का एक button और दिया हुआ है यहाँ पे आप अपना flash mount कर सकते है इसके साथ इधर आप देखते है तो यहाँ पे भी एक button आपको दिख रहा होगा जो की display का view finder का और LED का button है यह यह switch करता है view finder को या फिर आप जैसे आप view finder में देखना चाहते हो तो इस button से आप click करके इसको on कर सकते हो या फिर आप screen पे देखना चाहो तो इस button को दबा के आप यहाँ पे LED में भी देख सकते हो या फिर इसमें एक setting ऐसे भी है कि आप जैसे इस view finder के पास में अपने आग को लेके जाते हो तो finder है वो on हो जाता है और जैसे दूर करोगे तो आपको LED पे आपका जो subject हो दिखाए देगा यहाँ पे एक dial button है जो की जिसको आप मोड बटन बोलते है फोटोग्राफिक इस mode पे कर रहे है auto manual अगेरा जो पे होता है तो यह एक dial button है यह एसे dial नहीं कर सकते आप इसको रोटेट नहीं कर सकते यहाँ पे एक बीच में इसका लोग दिया हुआ है जैसे आप इसको प्रेस करोगे फिर आप गुमाओगे तो यह dial काम करेगा तो मैं इसको manual कर देता हूँ यह टॉप हो गया इसके बाद हम लेफ्ट साइड की और आते हैं लेफ्ट साइड में अपने को बहुत सारे connection पोर्ट मिलेंगे यहां से आप उसको open करके मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे यहां पर C-type का एक पोर्ट है इसके अलावा HDMI का पोर्ट है और निचे यहां पर एक पोर्ट और है जो की remote का पोर्ट है इसके अलावा आपको मिल जाते हैं यहां पर headphone input करने का पोर्ट साथ-साथ माइको input करने का पोर्ट तो यह सारे connections के पोर्ट है अब बात करते हैं अपन right hand side की तरफ तो यहां पर इस camera में slot दिये हूए है memory card के लिए दो slots आते हैं जिसमें से एक में आप CF express card लगा सकते हो दूसरे के अंदर आप SD card यूज़ कर सकते हो camera के सामने की तरफ से अगर हम बात करें तो यहां पर एक button दिया हूए है जो कि आपके lens को release करता है या फिर अप जैसे lens change करना चाहते हैं तो इस button को press करेंगे और lens को rotate करेंगे तो यह बाहरा जाएगा और अपन दूसरा lens यहां पर fit कर सकते हैं इधर के तरफ आप देखोगे तो यहां पर भी आपको F1, F2 दो buttons मिलते हैं जिनको आप customize कर सकते हो या फिर preset कर सकते हो कि मुझे shortcut button यहां पर कौन-कौन से चाहिए तो दोनो functional button है अब बात करते हैं back side की तरफ तो यहां पर आपको दोस्तो प्ले button मिलेगा आपने जो भी photograph य यहां पर screen पर दिखने लग जाएगी यह delete का button है आप कुछ photos यह videos को delete करना चाहो तो यहां पर आप कर सकते हो इसके लावा इधर हम बात करें तो यह photo और video mode button है जिससे आप photo या video mode में जा सकते हो जैसे अभी यह photo पर select है अगर video में चलाना हो तो आप video पर आ सकते हो यह जैसे यह camera on हो गया अभी जो भी यहां पर आप information देख रहे हैं अगर मैं इस button को दबाऊंगा तो आप और information देखने को मिलेगी जैसे यह आ गया जेबरा इसके बाद में देखो यह lens को set करने का गया है इसके बाद में फिर से दबाऊंगा तो काफी सारी देखो information मेरे पास display पर आ रही है और यह अभी गायब हो गई है तो यह सारी चीज़े इस button से होती है इसके बाद में autofocus on off करने का यह button है यहाँ पर एक joystick button भी दिया हुआ है जिससे हम focus को left and right move करवा सकते ह है तो यह joystick का button है यहाँ पर i button मिलता है i mode i button में आपको काफी सारे features मिलते हैं जहां से आप light control कर सकते हो अपने camera को जैसे आपका picture profile set करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो यहाँ से आप frame size और image quality कर सकते हो duż volume chaines यहां से आपको image area choose कर सकते हो यहाँ पर आपको वाई- patches कर Rich करना होता है और यहाँ पर आप electronic VR on off कर सकते हो यहाँ पर अब area mode select कर सकते हो इसके बाद मैं आप यहां से white balance set कर सकते हो इसके बाद में microphone sensitivity आपके जो microphone का volume level होता है उसको आप कम या ज़ादा कर सकते हो यहाँ से आप metering कर सकते हो यहाँ से आप अपने cards को choose कर सकते हो next आप vibration reduction on off कर सकते हो और यहाँ से आप focus mode को select कर सकते हो तो यह कफी सारे source की यहाँ पे eye button पे ही मिल जाती है आपको इसके बाद में यहाँ पे यह और button है goal goal यह कोई dial button नहीं है यह arrow button है up down left right जो भी है बीच में आपको एक ok का button मिलता है कोई भी आप settings करते हो इसके बाद में आपको select करना होता है और ok करना होता है नीचे यहाँ पे zoom in और zoom out का button दिया हुआ है साथ इसाथ menu का button है जैसे आप menu का button दबाओगे तो आपके सामने menu open हो जाएगी और यह एक button और यहाँ पे दिया हुआ है जो की frame का button होता है single suit या फिर continue suit का button होता है तो यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है यहाँ पे आपको viewfinder मिल जाता है यह एक electronic viewfinder है इसके बाद में यहाँ पे आती है आपकी screen 3.2 इंच की यह screen होती है काफी अच्छा look देती है यहाँ पे आपको better experience मिलता है इस screen के साथ में इस screen को आप बाहर भी निकाल सकते हो एड़ेस्ट कर सकते हो यह tilting screen है जैसे उपर निचे कर सकते हो left right नहीं कर सकते है आप इसमें तो दोस्तों body looks की अपने बात करिए तो DSLR camera जैसा ही इसमें button positioning है कोई ज़्यादा hard नहीं है बहुत ही simple है आप इसको अराम से use कर सकते हो अग यह वीडियो में आगे हम बात करते हैं इस camera के specifications के बारे में क्योंकि इस camera में कौन-kौन से features हैं इनकी हम बात करेंगे और हम यह camera क्यों ले सबसे बड़ी बात तो यह है तो इसके features की या फिर इसके specifics की हम थोड़ी बात करेंगे specifications की अगर हम बात करें दोस्तों तो यह camera 24.5 megapixel camera है जो की dual processor के साथ आता है जिससे picture processing शांदार और अच्छी speed के साथ होती है साथ इसाथ इसमें dual cards load दिये हैं जिनमें एक में आप CF express card और दूसरे में SD card को use कर सकते हैं इस camera में आप 14 frame per second full resolution के साथ लगातार shoot कर सकते हो इस camera में आप 4K Ultra HD 60P के साथ shoot कर सकते हो दोस्तों आज के time में vertical videos भहुत चलन में जैसे YouTube shorts या फिर Instagram reels इस तरह के video काफी लोग बनाते हैं तो यह camera उन लोगों के लिए बहुत ही perfect है क्योंकि इसको आप एक हाथ से आराम से handle कर सकते हो इसकी अच्छी शांदार grip है और साथ इसाथ एक हाथ से आप इसको handle करते हो यह इसके जो functions buttons है जैसे setter है command dial और fn button है उनको आप आराम से control कर सकते हो दोस्तो इस camera का autofocus बहुत ही शांदार है और wedding photography में यह feature बहुत शांदार काम आता है इस camera का eye detection बहुत शांदार है साथ इस camera में animal eye को भी add कर दिया गया है low lighting में भी इस camera का शांदार result है अपने focus को आशानी से यह camera track कर लेता है साथ इसाथ यह camera अपने screen के 90% frame को 273 focus point के साथ अपने subject को automatically track करता है इस camera में human के साथ dog और cat eye future को भी add कर दिया गया है इस camera से आप 4K ultra HD at 60p, full HD at 120p और 4K time lapse suit कर सकते हो दोस्तों Nikon Z6 second जो camera है उसको आप snap bridge app के मादम से भी अच्छी तरह से operate कर सकते है जिन दोस्तों को यह पता नहीं कि snap bridge क्या है तो उसमें बता देता हूँ snap bridge एक Nikon की तरफ से develop की गई एक app है जो की mobile में install होती है और install होने के बाद में आप अपने camera को mobile के थूरू remotely access कर सकते हो साथी साथ आप उससे data भी transfer कर सकते हो मतलब photo और videos को भी आप अपने mobile में shift कर सकते हो या फिर transfer कर सकते हो इसके अलावा snap bridge से आप अपने Nikon Z6 second camera को या फिर camera का जो software है या firmware होता है उसको भी आप उस app के मादेम से update कर सकते हो दोस्तों इस camera से आप live streaming भी कर सकते हो वो भी अच्छी quality के साथ में साथी साथ एक plus point ये भी है कि जब भी आप live streaming करते हैं तो आपका जो C type का जो cable आपके camera से connected है उससे तो आपका battery भी साथ में charge होता रहेगा अब दोस्तों यहाँ पर एक मैं सांदार speciality इस camera की बताता हूँ कि अगर आपने आज तक DSLR camera को यूज किया है और आपके पास पहुत सारे पुराने lenses पड़े हैं जो कि आप काम में लेते थे अपने पुराने DSLR camera के साथ में अगर आपने mirrorless camera ले लिया या फिर यही जो Nikon Z6 Second का जो camera है वो ले रिया है तो आपको क्या lens भी चेंज करने होंगे या भी वो भी नए पर्चेज करने होंगे तो बिलकुल आपको यहां पे गभराने की ज़रूत नहीं है यहां पे एक external adapter लगता है जिसको आप FTS-Z connector बोलते हैं वो connector लगा के आप वही पुराने lenses इस camera के साथ में यूज में ले सकते हो photos और videos की अगर quality की अगर हम बात करें तो मैंने कुछ photos और videos इस camera से suit की है जो कि मैं वीडियो के last में लगा दूँगा आप बिलकुल उनको देखना कि आपको यह video clips या फोटो कैसी लगती है तो दोस्तों अब बारी आती है वीडियो को conclude करने की यह camera किन को खरीदना चाहिए तो यहां पे मैं बता देता हूँ कि जो wedding photographer है या फिर जो face navel photographers है यह camera बिलकुल उनके लिए है आप इस camera को जरूर experience कीजिए साथी साथ मैंने वीडियो के सुरू में जो suspense रखा था कि यह camera किन लोगों को नहीं लेना चाहिए तो मैं यहां पे आपको बता देना चाहता हूँ कि यह camera जो vlogging करते हैं उनको बिलकुल नहीं लेना चाहिए और इसका जो main region है वो है इसका screen आप इसकी screen को move नहीं कर सकते हैं इसको बाहर निकाल सकते हैं, tilt कर सकते हैं लेकिन vlogging करने में क्या होता है आपका जो screen है वो camera की lens की तरफ होना चाहिए तो यहां पर यह बहुती बड़ी इसकी minus point है जो लोग vlogging करते हैं वो इस camera को बिलकुल ना खरी दें साथी साथ अगर इसके camera की price की बात करें तो इसका जो body का price है वो लगबग 1,60,000 रुपे के around है और prime lens के साथ में अगर आप इस camera को लेते हैं तो यह 210,000 तक इसकी price जा सकती है तो दोस्तों वीडियो में दीगी जानकार यह आपको कैसी लगी कमेंट जरूर कीजिएगा और हाँ वीडियो मैं प्ले कर रहा हूँ लेकिन आप चैनल को subscribe करके जरूर जाईएगा धन्यवाद कर दो हुआ है हुआएगा प्रव कर दो सेता है उड़ो बीजियो आपड़ बीज़ यज़ो हुआ आपको के जड़े देगाँ अहां हता हुआएगा पिंदे हुआएगा हुआशाभों हुआएगा चर्वे हुआएगा झाल झाल